हेलो दोस्तों, मेरा नाम चंद्रशेखर है और आज का ये जो इंटरव्यू है या आज का जो वीडियो है ये बहुत इंटरेस्टिंग होगा आपके लिए, क्योंकि ये वीडियो बेस्ड है जो आपकी कंप्लेंट्स होती हैं या जो आप कमेंट्स करते हैं, खासकर ऐसे कमेंट्स जो कंप्लेंट या शिकायत के रूप में है। और मेरे साथ मौजूद हैं हमारी एक सब्सक्राइबर और क्लाइंट परवदीप, जो उन सभी कमेंट्स को बहुत क्लोजली पढ़ती हैं और ये भी कुछ पूछना चाहती हैं। बेसिकली जो आपकी Concerns हैं, कई बार इन्होंने मुझसे पूछा भी है, जैसे इनके थ्रू हमें Clients आए और उनका प्रोसेस डिले हुआ, तो आज हम बातचीत करेंगे और हम वो सवाल उठाएंगे जो जनरली या वो शिकायतों की ही बात करेंगे जो आपकी शिकायतें हैं हमारे बारे में या मेरे बारे में। तो परवदीप, आप अपनी शिकायतें शुरू कर सकती हैं।
जी अ, हेलो, मेरा नाम परमदीप कौर है एंड मैं आज सर को कुछ क्वेश्चंस पूछने चाहती हूँ जो मैंने इनके वीडियोस के बिलो जो रीड किए हैं एंड कुछ ऐसे क्लाइंट थे जिन्होंने ये क्वेश्चन मेरे से भी किए और मेरे मन में भी कुछ क्वेश्चंस थे, तो मैं पूछना चाहूँगी कि सर आप खुद को एजेंट कहना पसंद नहीं करते, तो फिर आप एजेंट नहीं हो तो फिर क्या हो आप?
बेसिकली देखिए ऐसा है, एजेंट जो शब्द है ना वो जनरली नेगेटिव तरीके से देखा जाता है। एजेंट जब आप बोलते हैं तो आपको लगता है कोई आपके पैसे लेके भाग जाएगा या किसी को नॉलेज नहीं है। मैं खुद को एज अ एडवाइज़र या कंसल्टेंट या अगर आप स्टूडेंट हैं तो एज अ मेंटर देखता हूँ। मैं एजेंट शब्द इसलिए नहीं यूज़ करना चाहता हूँ अपने लिए क्योंकि मैं लोगों को सही सलाह देता हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि लोगों का जो प्लान है वो सक्सेसफुल हो, भले ही वो मुझसे डील करें या ना करें। मेरी हमेशा ये कोशिश रहती है कि मैं हंड्रेड परसेंट गाइडेंस दूँ। तो मेरा role mainly as a adviser और एज अ टीचर है rather than as an agent. तो इसलिए मैं खुद को एजेंट कहना पसंद नहीं करता क्योंकि एजेंट जनरली नेगेटिव वे में देखा जाता है एजेंट्स को।
ओके। सो सर एक बात और है कि जैसे बाकी शायद जो वीज़ा कंसल्टेंट हैं सभी से वो डिफरेंट है कि आप बात करने के भी पैसे लेते हो। आपके बहुत सारे सब्सक्राइबर ये बात की शिकायत करते हैं कि आप बात करने के भी पैसे लेते हो, वो क्यों?
देखिए, बात करने के मैं पैसे नहीं लेता हूँ। मुझे रोज़ पचासों फ़ोन आते हैं दुनिया भर से, पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश से, तो बातचीत मैं फ्री में करता हूँ। लेकिन क्या चीज़ होती है, अगर लोगों को डिटेल में बातचीत करनी है, देखिए पाँच दस मिनट बातचीत में कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको डिटेल में एडवाइस दूं कि क्या रास्ता आपके लिए सही रहेगा, आपके कई सवाल होंगे, तो आपको सही गाइडेंस देने के लिए मैं एक फ़ीस लेता हूँ।
जो अभी आज की डेट में पाँच हज़ार रुपये है और बहुत सारे लोग वो फ़ीस पे करते हैं। उससे क्या चीज़ होता है, आपको क्लैरिटी आ जाती है। देखिए जो इमिग्रेशन बिजनेस है ये इन्फॉर्मेशन पे आधारित है और मैं इस इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा करने के लिए पढ़ता हूँ, ट्रैवल करता हूँ, जिसमें एक्सपेंसेस लगते हैं।
जी।
ये ऐसा नहीं है कि मैं इंडिया में कहीं एक मैंने कॉर्नर में ऑफिस खोल लिया और मैं वहीं से सारी चीज़ें कर रहा हूँ, तो इसलिए मैं चार्ज करता हूँ। और दूसरा क्या है, ये जो ट्रैवल या इमिग्रेशन है इसमें लाखों रुपए खर्च होते हैं। अब मेरी कंसल्टेंसी फ़ीस सिर्फ पाँच हज़ार रुपये है, उसमें भी अगर आप नहीं अफोर्ड कर सकते तो आप मुझे बताइए, ठीक है।
जी।
लेकिन मैंने सरप्राइजिंग होगा कहाँ आप लाखों रुपए की बात कर रहे हैं, आप पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, इमिग्रेट होना चाहते हैं, लेकिन आप पाँच हज़ार रुपये नहीं देना चाहते।
हम्म।
तो ये वैल्यू के लिए है और ये आपके टोटल फीस में एडजस्ट हो जाता है जब आप हमारी सर्विसेज लेते हैं।
ओके सर, शायद ऐसा भी होता होगा कि कभी आपको ऐसे फ़ोन आते होंगे जो सिर्फ टाइम पास के लिए होते होंगे, इसीलिए भी है कि टाइम इज़ मनी.
हाँ। हाँ, देखिए ऐसे लोग कहते हैं जी इन्फॉर्मेशन चाहिए, नॉलेज चाहिए। देखिए इन्फॉर्मेशन तो वीडियो में है ही और फिर आप अपने सवाल भी पूछ सकते हैं, ठीक है। अब जो इन्फॉर्मेशन चाहिए या कई बार लोगों के सवाल मतलब ऐसे होते हैं जो वीडियो में ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड है।
जी। एंड कुछ Clients ने ये बड़ी कंप्लेंट की है कि आप बड़ी स्लो काम करते हो।
देखिए ये जो कंप्लेंट है ये सही है और हमारा जो ये काम है ये रिलेटिवली नया है। हमने इस काम की शुरुआत 2019 में की थी और 20 में पेंडेमिक आ गया। तो बहुत सारे ऐसे केसेस हुए हैं जहाँ पे लोगों का काम नहीं हुआ, लोगों को साल साल भर वेट करना पड़ा। हमने उनको ऐसे केस में हंड्रेड परसेंट रिफंड दिया है और कई बारी रिफंड में थोड़ा बहुत डिले हुआ है, लेकिन कहीं पे भी ऐसा नहीं हुआ कि हमने किसी के भी कोई पैसे रखे हों। मैं मानता हूँ डिले होता है, लेकिन अब जैसे मैं Hungary में हूँ, हम Hungary का Work Permit करते हैं, तो अब हम सीधे कंपनी से बात करें। ऐसी पोलैंड में भी सीधे पहले हम ना लॉयर पे डिपेंडेंट थे और लॉयर कई बारी हमें क्लैरिटी से इंफॉर्मेशन नहीं देता था।
ओके।
तो अब मैं सोच सकता हूँ कि चीज़ें जल्दी होंगी, ऐसा हम उम्मीद कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ समझ लीजिए कि कई बारी सभी चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती हैं।
जी, कभी कभी आपको डॉक्यूमेंट्स का भी वेट करना पड़ता होगा, जैसे कि किसी कंपनी से कोई वर्क परमिट है।
हाँ, बेसिकली क्या चीज़ होती है, बहुत सारी चीज़ें हैं और अ, मतलब उस कंपनी को भी अपने रूल्स फॉलो करने होते हैं, क्योंकि कोई भी कंपनी डॉक्यूमेंट देने से पहले उसको प्रूव करना पड़ेगा कि उनको फॉर एग्जांपल Hungary में कोई काम करने वाला नहीं मिला या ईयू नेशनल नहीं मिला, इसलिए वो किसी को बाहर से लाना चाहते हैं, तो इसलिए टाइम लग जाता है।
जी।
अ, लेकिन हमारी कोशिश रहती है कि हम काम करें। और ऐसे भी हमारे पास केसेस हैं, Work Permit में मेनली डिले हो रहा है, लेकिन जैसे स्टूडेंट वीज़ा हो गया या फिर डिपेंडेंट वीज़ा है या इन्वेस्टमेंट वीज़ा है, उसमें डिलेस नहीं है।
ओके, कभी कभी सर ऐसा भी होता होगा कि आपको डिवाइड करना पड़ता होगा टाइम, कि कभी ज़्यादा क्लाइंट होते होंगे तो उसकी वजह से भी टाइम लग जाता होगा।
देखिए नहीं, बेसिकली हमारे पास ऐसे भी लोग हैं जो हमारे लिए काम करते हैं, तो सारा काम तो खुद मैं नहीं करता हूँ और हम मैनेज कर पाते हैं।
ओके।
डिलेज मेनली Work Permit में हो रहे हैं, औरों में ऐसे डिले नहीं है, लेकिन उस पर भी हमें लगता है कि आने वाले साल में हमारा उस पर कंट्रोल हो जाएगा, क्योंकि अब हम सीधे कंपनी से डील कर रहे हैं।
ओके। सो सर कुछ लोगों की ये भी कंप्लेंट है कि आप पेमेंट तो ले लेते हो, बाद में आप लारे लगाते रहते हो। ये एक कमेंट था आपकी वीडियो के नीचे जो मैंने रीड किया कि आप लारे लगाते रहते हो फिर उसके बाद डॉक्यूमेंट वापस कर देते हो थोड़े टाइम के बाद, तो फिर ऐसा आप क्यों करते हो?
देखिए अगेन ये जो बात है पूरी तरीके से सच नहीं है।
ओके।
अब होता क्या है, हम प्रोसेस शुरू करते हैं और अगर प्रोसेस नहीं होगा तो हम क्या कर सकते हैं, हम पैसे ही वापस कर सकते हैं।
जी।
डॉक्यूमेंट हम फिजिकली तो किसी से लेते नहीं है। अब आपने भी जो अपने हस्बैंड का फैमिली रियूनिफिकेशन करवाया था, हमने आपका कोई भी डॉक्यूमेंट रखा नहीं अपने पास, ठीक है, तो हम किसी का डॉक्यूमेंट रखते नहीं है।
जी। हाँ जी।
आप इलेक्ट्रॉनिकली WhatsApp पे या ईमेल पे हमें डॉक्यूमेंट भेजते हैं और हम कभी भी फिजिकली आपके डॉक्यूमेंट को लेते नहीं हैं। और हाँ, अब लारे लगाने वाली बात है, अगर काम नहीं हो रहा है तो हम क्या करेंगे, हम आपको वही बताते हैं जो हमें लॉयर बता रहा है, उसके बाद ही हम उसे मतलब अगर काम नहीं होगा तो आप मुझे बार बार फ़ोन करें, मेरे पास क्या ऑप्शन होगा, मैं आपसे कहूँगा पैसे वापस ले लो और हम क्या कर सकते हैं।
जी, ओके। जैसे कि आप पहले बोलते हो कि इतने दिन लगेंगे या फिर बाद में ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो फिर उसकी वजह से कुछ Clients को ये लगता है कि आप लारे लगा रहे हो कि पहले आप इतने डेज दे रहे हो कि इतने वीक्स में काम हो जाएगा, फिर आप उससे ज़्यादा पोस्टपोन करते हो।
देखिए मैंने आपको बताया कि इस काम में सभी चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती हैं। मुझे बहुत सारे लोग ऐसे मिले हैं जो कहते हैं जी हम पाँच पाँच साल से जाने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
अब अगर जाना इतना आसान होता तो लोग चले नहीं जाते। अब आप जानती हैं आपके हस्बैंड के केस में फैमिली यूनिफिकेशन का केस था, उसमें भी हमने छः सात महीने तैयारी की, फिर हमने अप्लाई किया, और अगर हम तैयारी नहीं करते तो हम सफल नहीं होते।
जी जी जी।
तो देखिए टाइम लगता है, कई बार चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं होती हैं, तो हाँ उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा जो हमारे Subscribers हैं, जो हमारे Clients हैं, जहाँ पे डिले होता है। लेकिन एक चीज़ का वो भरोसा रखें कि अगर बाई चांस उनका काम नहीं होता है तो वो अपना रिफंड हमसे कभी भी क्लेम कर सकते हैं। ये चीज़ है।
एंड सर एक बात और जो मैंने काफ़ी नोटिस की है कि आप आप अपने आप को आप हंड्रेड परसेंट जेन्युइन बताते हो, लेकिन आप कभी कभी मतलब सभी से ही आई थिंक आप प्रॉमिस करते हो कि हम आपका काम करवा के देंगे, लेकिन फिर आप अपना वादा पूरा नहीं कर पाते। ऐसा क्यों कि आप पहले अ, ये भी बोलते हो कि मैं हंड्रेड परसेंट जेन्युइन हूँ, आपका काम हम पूरा कोशिश करेंगे, पूरा करवा के देंगे, लेकिन कभी कभी वो सफल नहीं हो पाता।
हाँ, देखिए आपने एक शब्द का इस्तेमाल किया, कोशिश करेंगे। अ, मैं कभी भी लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या वीज़ा की हंड्रेड परसेंट गारंटी है, मैं कभी नहीं बोलता हूँ हंड्रेड परसेंट गारंटी है, क्योंकि मैं खुद भी जब वीज़ा अप्लाई करता हूँ, आज की डेट में मैंने दुनिया भर के वीज़ा अप्लाई किया है, मुझे हमेशा वीज़ा मिला है। लेकिन जब भी मैं वीज़ा अप्लाई करता हूँ मुझे एक अनसर्टेनिटी रहती है, जबकि मैं खुद कंसल्टेंट हूँ, मुझे अनसर्टेनिटी कि वीज़ा मिलेगा या नहीं मिलेगा।
ओके।
तो इसलिए ये हंड्रेड परसेंट जेन्युइन, हाँ मैं आपको जो भी बात बताऊँगा सही बताऊँगा, लेकिन अ, मतलब प्रॉमिस हम यही करते हैं कि हम अपनी तरफ से बेस्ट कोशिश करेंगे, और अगर नहीं होता है तो रिफंड आपके पास ऑप्शन रहता ही है, वो आप अ, मतलब क्लेम कर सकते हैं।
ओके, सो आप अ, पूरे पैसे वापस कर देते हो उनके?
हाँ, हम पूरे पैसे वापस कर देते हैं।
एंड सर मैं पूछना चाहूँगी कि जो क्लाइंट आपके थ्रू अभी प्रोसेस करवा रहे हैं और इतने लंबे टाइम से वेट कर रहे हैं, तो उनसे आप अ, क्या कहना चाहोगे, उनको क्या मैसेज है आपका?
देखिए ऐसा है, हमारे बहुत सारे क्लाइंट हैं जो बहुत लंबे समय से वेट कर रहे हैं। अ, मैं उनको एक तो थैंक यू बोलना चाहूँगा कि उन्होंने इतना सब्र रखा है, और वो एक चीज़ का मतलब सब्र रखें कि हम उनका काम हंड्रेड परसेंट करवा के देंगे। अ, जो भी डिले हो रहा है मैं उसके लिए उनसे कहूँगा कि मतलब मैं माफ़ी चाहूँगा उसके लिए, लेकिन उनका काम हंड्रेड परसेंट जेन्युइन होगा और इनफैक्ट उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, अ, और जो उनका वीज़ा है वो भी स्मूथली होगा। तो अ, उन्होंने इतना सब्र रखा है, वो थोड़ा सा सब्र और रखें, क्योंकि हम बोलते हैं कि सब्र का फल मीठा होता है।
जी।
तो एक चीज़ अश्योर्ड रहे कि हम उनको काम करवा के देंगे, लेकिन फिर भी अगर वो नहीं वेट करना चाहते हैं तो वो मुझे रिफ़ंड के लिए बोल सकते हैं, और हम कुछ हफ्तों में जो उनके पैसे हैं वो हंड्रेड परसेंट रिफ़ंड कर सकते हैं।
ओके सर, जो फिर आप ऐसा नहीं करते हैं ना बाकी एजेंट्स की तरह कि अभी हमने आपका प्रोसेस स्टार्ट करवा दिया है, अभी हमारी मेहनत भी लगी है, हम आपके पैसे वापस नहीं करेंगे, क्योंकि हमने देखा है अ, कभी अ, ऐसा भी हुआ है कि कुछ एजेंट हैं जो बोल रहे हैं कि आपने फिर हमारा टाइम ही क्यों वेस्ट करवाया, क्योंकि किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि पहले प्रोसेस वो चालू करें, फिर बीच में कोई बंदा बोल दे हम तो किसी और के पास जा रहे हैं, आप हमारे पैसे वापस कर दो, कि आपके मन में नहीं ये जाता कि टाइम वेस्ट करवा दिया?
बेसिकली पता है होता क्या है, हमारे पास बहुत ज़्यादा क्लाइंट्स हैं, ये बड़ी मतलब ईश्वर की कृपा है, I mean it is God's grace कि हमारे पास क्लाइंट्स हैं, तो हम अच्छे खासे रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। और देखिए ऐसा है, ठीक है, मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि क्लाइंट ने हमारा टाइम वेस्ट कर दिया। क्लाइंट को भी ये हक बनता है कि वो कहे कि आपने हमारा टाइम वेस्ट कर दिया। और हाँ, हम कई बारी लोगों का टाइम मतलब लगता है, हम वो वापस तो नहीं कर सकते, लेकिन हम फ़ीस उनकी रिफ़ंड करेंगे। और मतलब रिफ़ंड मांगना हर एक का हक है, अगर हम काम ना करें तो उसमें हमें कोई दिक्कत भी नहीं है।
ओके सर। सो आप अब कौन सी कंट्रीज़ के Work Permit करवा रहे हैं?
बेसिकली हम इस समय हंगेरी और पोलैंड में ही काम कर रहे हैं। अगर बंदे का प्रोफाइल ठीक है तो माल्टा और पोर्टुगल देख सकते हैं, लेकिन माल्टा और पोर्टुगल में हम अभी बहुत ज़्यादा काम नहीं कर रहे हैं क्योंकि मेरी बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है वहाँ के बारे में। तो मेनली हंगेरी और पोलैंड यहाँ पे हम काम कर रहे हैं।
ओके।
अब वैसे हम Work Permit के अलावा स्टूडेंट को भी असिस्ट करते हैं। आप जानती हैं, आप खुद हंगेरी में पढ़ रही हैं।
जी।
हमारे यहाँ की कुछ टॉप यूनिवर्सिटी के साथ टाई अप है और अगर आप यहाँ पे आना चाहते हैं हंगेरी में, खासकर स्कॉलरशिप पे भी, तो हम उसमें भी असिस्ट कर सकते हैं। हम डॉक्यूमेंट्स को अपोस्टल करते हैं। फिर बहुत सारे लोग हमसे वीज़ा एडवाइस लेते हैं, तो हम बहुत तरीके की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते करते हैं ओवरऑल।
एंड सर चलो हम मैंने और क्वेश्चन तो आपको पूछ लिए, लेकिन मुझे आपकी ये बात बड़ी अच्छी लगी कि अगर किसी के पास पैसे नहीं होते तो आप खुद से हेल्प करना चाहते हो उनकी। जैसे कि आपने बताया कि अगर कोई अ, बता रहा है कि मैं आपको नहीं पे कर सकता बातचीत करने के, तो आप उनको कभी कभी फ्री सर्विसेज भी प्रोवाइड करते हैं।
हाँ, बेसिकली देखिए ऐसे, लेकिन ना आपको क्लियरली बताना है।
जी।
देखिए दो तरीके के क्लाइंट हैं, एक है कि मैं नहीं दे सकता हूँ, दूसरा मैं देना नहीं चाहता हूँ।
जी।
तो जहाँ पे देना नहीं चाहते हैं वो थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है, क्योंकि अगर आप मुझे पैसे नहीं देना चाहते, मैं आपको अपनी सर्विस नहीं देना चाहता हूँ, तो वो बड़ा सिंपल है।
जी।
और बट हम किसी को सिर्फ पैसों की वजह से मना नहीं करेंगे। और आप जानती हैं मतलब आपका जो पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है हमारे साथ एज अ क्लाइंट, आप क्या कहेंगे, आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा पर्सनल अगर मैं बात करूँ तो?
नहीं, हमारा एक्सपीरियंस तो अच्छा ही रहा है एंड आपने हेल्प भी काफ़ी की है। मैं आपको ना तो एजेंट ना वीज़ा कंसल्टेंट भी नहीं कहूँगी, आप तो हमारे के मैं बिग ब्रदर बोल सकती हूँ, एल्डर ब्रदर की तरह आपने हमारा साथ दिया है। जब भी हमें कोई मुश्किल आई है या कहीं दिक्कत आई है तो आपने हमारी हेल्प करने की पूरी कोशिश की है एंड हमेशा सही एडवाइस दी है।
हाँ, तो यही, हाँ, क्योंकि देखिए हमारी यही कोशिश रहती है कि जो भी हमारा क्लाइंट है मैं उसे एज अ स्टूडेंट की तरह देखता हूँ। क्योंकि मैं जब ग्रो कर रहा था मुझे ना टीचर बनने का बड़ा शौक था, बट मैं बन गया टेलीविज़न जर्नलिस्ट। तो मैं जब ये काम करता हूँ तो मैं खुद को एज अ टीचर देखता हूँ बजाय एज एन एजेंट, है ना।
ओके।
तो मैं उस तरीके से कर रहा हूँ।
एंड कभी-कभी ये भी हुआ कि हमारे माइंड में कुछ और था कि हम ये करें, लेकिन आपने फिर सही सलाह दी कि आप अगर ऐसा करोगे कि आपको कोई बेनिफिट नहीं होगा, आपको अभी वेट करनी चाहिए कि आपको मैं टाइम आने पे सही बताऊँगा कि आगे क्या करना है।
हाँ, यही मैंने इंटरव्यू के शुरू में बोला कि मैं खुद को एज अ एडवाइज़र देखता हूँ और ये एडवाइस मैं आपको दे रहा हूँ फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस के बेसिस पे। मैं दुनिया में कई देशों में रहा हूँ, ट्रैवल किया है, पढ़ाई की है, तो ये सब कुछ मेरे एक्सपीरियंस पे आधारित है।
जी। चलिए अभी आपका रोस्ट तो बहुत हो गया। <laughs> अभी मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आप अपने आप को क्या कहना पसंद करोगे?
देखिए, मैं खुद को एज अ वीज़ा एडवाइज़र कहना पसंद करूँगा, कंसल्टेंट कहना पसंद करूँगा और मैं खुद को एज अ आपका जो कोच है, क्योंकि विदेश में पढ़ना बसना एक सपना होता है, मैं खुद को आपका एक भागीदार देखता हूँ, पार्टनर देखता हूँ, वो विदेश में पढ़ने, सेटल होने या काम करने के सपने को पूरा करने में। ये मैं चाहता हूँ कि लोग मुझे एज अ पार्टनर या एज अ मेंटर या एज अ ट्रेनर देखें, बजाय एजेंट के।
Okay sir. Thank you so much sir कि आपने अ, मेरे साथ वीडियो की एंड मेरे क्वेश्चंस का आपने आंसर किया। नहीं तो जितना आपने बारीकी से बताया ये सब, ऐसा कोई बताने की कोशिश भी नहीं करता कि हाँ ये हमारा प्रोसेस है, हम अपनी मर्जी से करेंगे, कि हमें किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपने अभी सब कुछ क्लियर किया है। आई थिंक आपके जो Subscribers हैं, आपके Clients हैं, उनको भी कुछ जानने के लिए मिलेगा इस वीडियो से एंड उनको भी काफ़ी हेल्प होगी।
हाँ हाँ, आपने मतलब समय निकाला, क्योंकि मैं चाहता था कि जो Subscribers की शिकायतें हैं उनको पे हम क्लैरिफिकेशन दें और ये वीडियो मेरे लिए मौका है वो क्लैरिफाई करने का।
जी।
Thank you Parvdeep, thank you. तो आज के वीडियो में इतना ही और मैं जाते हुए आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.
Okay, thank you.